हेलो, नमस्कार, जय हिंद। हम लोग बात करने वाले हैं UPSSSC के प्रवर्तन कांस्टेबल या प्रवर्तन सिपाही के बारे में। तो प्रवर्तन सिपाही का रिजल्ट आ चुका है, इसके बारे में shortlisted रिजल्ट जो सेकंड स्टेज के लिए है वो रिजल्ट आ चुका है। अब आगे आपको क्या करना है इसके बारे में संपूर्ण जानकारी देंगे, तो वीडियो में बने रहें और वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें। बात करते हैं आगे इसके बारे में, देखते हैं क्या है। देखिए इसमें क्या है, छः तारीख का ये नोटिस है, आज ही का नोटिस है, छः तारीख का। आवश्यक सूचनाएं दे जो दिया है, आठ संख्या आठ तेईस आठ तेरह है, आठ बटे तेरह, और इसकी विज्ञापन संख्या है चार परीक्षा दो हज़ार तेईस, चार परीक्षा दो हज़ार तेईस जो प्रवर्तन कांस्टेबल पोस्ट के लिए है, प्रवर्तन कांस्टेबल पोस्ट के लिए या पर, यहाँ तो अर्थात प्रवर्तन सिपाही पोस्ट के लिए। मुख्य परीक्षा इसके बारे में जो है, इनकी पदों की संख्या चार सौ सतहत्तर, फोर सेवेंटी सेवन, चार सौ सतहत्तर पदों के लिए जो चयन की जो मुख्य परीक्षा है उसके लिए शॉर्ट लिस्ट जारी की गई है, जो पेट 2022 preliminary efficiency test PET 2022 के इस, 2022 के स्कोर के कार्ड के आधार पर यह जारी किया गया है। और इसमें जितनी भी रिक्ति संख्या है इसका पंद्रह गुना, इसका पंद्रह गुना अभ्यर्थियों को सेकेंड स्टेज के लिए अर्थात मेंस परीक्षा के लिए शॉर्ट लिस्ट किया गया है। समान कट ऑफ अंक प्राप्त करने वाले सभी अभ्यर्थियों को सम्मिलित करते हुए, यानी कि जिनका एक समान अंक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल दो लोगों का बयासी बयासी है, तो दो लोगों का बयासी बयासी है अथवा दो लोगों का बयासी पॉइंट तिरासी और बयासी पॉइंट तिरासी, दोनों लोगों का एक समान अंक है, तो दोनों लोगों को लिया गया, लिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि एक में से दोनों में से एक को छोड़ दिया जाएगा, एक को लिया जाएगा, ऐसा नहीं, दोनों को लिया जाएगा। तो समान अंक प्राप्त करने वाले जितने भी अभ्यर्थी हैं सबको ले लिया गया है और पंद्रह गुना अभ्यर्थियों को लिया गया है। इनके अनुसार अट्ठाईस हजार तीन सौ अड़सठ अभ्यर्थियों के परिणाम कटअप को माननीय आयोग के निर्णय दिनांक छः दो दो हज़ार चौबीस के द्वारा मुख्य परीक्षा हेतु अनुमोदित किया गया है। यानी कि इसमें चार सौ सतहत्तर का पंद्रह गुना यानी कि अट्ठाईस हजार तीन सौ अड़सठ अभ्यर्थियों को शामिल किया गया है। सूच्य है कि दिव्यांगजन श्रेणी के अंतर्गत आवेदन करने वाले बासठ अभ्यर्थी मुख्य परीक्षा हेतु चिन्हित उक्त अट्ठाईस सौ अट्ठाईस हजार तीन सौ अड़सठ अभ्यर्थियों के परिणाम में मेरिट क्रम में चिन्हित हुए हैं। यानी कि इसमें से बाईस बासठ जो हैं दिव्यांग अभ्यर्थी भी हैं। इसमें से बासठ अभ्यर्थी दिव्यांगजन श्रेणी के अंतर्गत हैं और इसमें मुख्य परीक्षा के लिए ये सम्मिलित हुए हैं जो अट्ठाईस हजार तीन सौ अड़सठ में शामिल हैं। जबकि प्रश्नगत विज्ञापन के अंतर्गत दिव्यांगजन श्रेणी के पद चिन्हित नहीं है, दिव्यांगजन श्रेणी के पद चिन्हित नहीं है, लेकिन इसमें अट्ठाईस, सॉरी, अट्ठाईस नहीं, बासठ अभ्यर्थियों को शामिल किया गया है इसी में अट्ठाईस हजार तीन सौ अड़सठ में। अतः दिव्यांगजन श्रेणी में आवेदन करने वाले एवं मेरिट क्रम में चिन्हित उक्त बासठ।
अभ्यर्थियों का परिणाम मानकों के अनुरूप स्वास्थ्य प्रमाण पत्र उपलब्ध कराने एवं अधियाचनकर्ता विभाग के निर्णय के अनुसार अधीन होगा। यानी कि इसके बाद क्योंकि पोस्ट में दिव्यांगजन के लिए नहीं थे और इसमें शॉर्ट लिस्ट में बासठ बासठ अभ्यर्थियों को शामिल कर लिया गया है तो आगे आयोग निर्णय लेगा, इस पर आयोग का निर्णय होगा तथा जितने लोगों को अब दिव्यांगजनों को शामिल किया गया है वो अपना डॉक्यूमेंटेशन रेडी रखेंगे, तो डॉक्यूमेंटेशन आवश्यक हो जाएगा इनके लिए। उक्त क्रम में समस्त अभ्यर्थियों के द्वारा सूचित किया जाता है कि मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों का परिणाम एवं, एवं गोपन अनुभाग के पत्र संख्या बीस दिनांक छः दो दो हज़ार बाईस द्वारा अनुसूचित संबंधित कटअप यथावत आयोग के वेबसाइट पर अपलोड कर दी गई है। अभ्यर्थी आयोग के वेबसाइट होम पेज पर उपलब्ध परिणाम से लिंक जाकर वांछित परिणाम देख सकते हैं। तो परिणाम आप देख सकते हैं। अभी आपको परिणाम दिखा दें कितने पर शॉर्टलिस्ट किया गया है, कितने अंक पर आपको कटअप दिखा रहे हैं अभी। मुख्य परीक्षा तो शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों का मुख्य परीक्षा तो शुल्क जमा करने वो परीक्षा की तिथि और कार्यक्रम के संबंध में वेबसाइट के माध्यम से अलग से सूचित कर दिया जाएगा। ये प्रारंभिक परीक्षा के लिए शॉर्टलिस्ट किया, मुख्य सॉरी मुख्य परीक्षा के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है तो पेट के पेट 2022 के आधार पर। तो मुख्य परीक्षा में जो भी शॉर्टलिस्ट हुए हैं उनको फीस जमा करना पड़ेगा और फीस जमा करने के लिए अलग से आपको फीस जमा करने के लिए अलग से आपको सूचित कर दिया जाएगा वेबसाइट के माध्यम से। तो जैसे ही वेबसाइट पर के माध्यम से इस प्रकार की सूचना जैसे ही आएगी हम आपको सूचित कर देंगे। तो जरूरी है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन करके रखें, जिससे आपको हर प्रकार की अपडेट तुरंत मिल सके। देखते हैं आगे इसके बारे में, कटअप के बारे में। ये है लंबवत आरक्षण, वर्टिकल रिजर्वेशन, वर्टिकल रिजर्वेशन, और ये है क्षैतिज आरक्षण, horizontal reservation. Vertical reservation horizontal reservation में अब अगर आपको अंतर पता नहीं है तो इस चैनल पर वीडियो पड़ी होगी, वहां पर जाकर डिटेल्स में समझ सकते हैं। अभी हम दिखा देते हैं लंबवत आरक्षण में छियालीस पॉइंट नाइन जीरो पर कटअप बनाया गया है, छियालीस पॉइंट नाइन जीरो पर, और हॉरिजॉन्टल आरक्षण में स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के आश्रितों के लिए इकतालीस पॉइंट एट जीरो पर। दिव्यांगजनों के लिए पद चिन्हित नहीं है, लेकिन जो 46 पदों को लिया गया है वो इसी में यानी कि लंबवत आरक्षण के आधार पर ही शॉर्टलिस्ट कर लिया गया है। तो इस प्रकार से कटअप जारी किया गया है। उसके बाद इसके बारे में जो कुछ भी नई नोटिस नोटिफिकेशन आयोग की तरफ से आएगा आपको तुरंत सबसे पहले मिल जाएगा। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑन रखें, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रख लें तथा वीडियो को शेयर कर दें, लाइक कर दें। धन्यवाद।